दोस्त कैसे आरोफ सब बड़े हूंगे आज करने वाले है लेक्चर अगर तो बना ली है अदिकर रवह कुछ चीज porridge अगर मुझे को सब्सक्राइए लुए लुए तो आज यह दोनों चीजे हम इस लेक्टर में करने वाले हैं सब्सक्राइब करते हैं तो अगर आपने प्रीवियस नहीं देखा है तो उसको जाके एक बार देख लो ठीक है वरना वाई तुम तुम्हें समझ में आये गए नहीं बात है कोड का स्ट्रक्टर यह क्या हो रहा है क्या हो रहा है तो अगर आपने अगर प्रीवियस लेक्टर नहीं देखे तो यह रिक वर जाकर उसको देख लो अदर्वाइस फिर दिक्कत आएगी मैं जल्दी से बैकेंड वागारा स्टार्ट कर देता हूं आपको वो अबर्वियू दे सकूं कि हां कि हां सी में वाइ सीदी फ्रेंट एंड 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 इसको कट करती हैं यह जल्दी से आपके सामने हम प्रेड़ करते हैं मसेचीज ठीक है और कॉंसोल के वो कहां वाई आजा यह आपके सामने आ चुकि है बाई सब लोग अपना ठीक है और आज हम वही अपना कॉमेंट वाली सब चीज़ें करने वाले हैं एकदब मस्त करके और यार मैं चाहता हूं परसनली कि मैं यह ना सबको डिलीट कर दूं क्योंकि एक नई परने तरीके से शुरुआत करने वाले हैं तो यह सबको डिलीट कर देते हैं आपने मोंगो डीवी को अपना डेटावेज है ना इसको डैपएं हैं आऊ कि वेख उल यह वाइन Иcken अपनेमन करोंगार तो करत favori टिक है अपना मोंगो डीवी अपना टावेज रावेज क्योंकि फिर होगा कि अभी पता एक कमेंट करने वाले यह उपर वाले व्लोग तो चली ने उपर वाले व्लोग किसी भी काम के नहीं है फिर हम बोलेंगे भाई यह मतलब फिर कमेंट में वह थोड़ी से तुमको इनकंसिस्टेंसी दिखेगी मुझे अच्छे आपको एक्जा एक रही है सबुस्ते है काउंच ऑशिपांट अफिर अब नोत एक्जिस्ट एक कुल करना वड़े का है को मैं मैं मैंने आपको पट-पट आपको आपको एकोनने यह एकूंच पर दिखाया का कि नोट पांड कंड कि भी उनोट अचिस्ट उन्पर ने गडेगा है पुड़ कर लेंगे हम इसको भी कट और अपनी उरीजिनल वाले से भी काम चला सकते हैं क्या दिक्कत है लेकिन लोग इन करने में वही है सब लिको वैलिडेशन लगाएंगे ना तब हमें उरीजिनल की ही नीट पड़ीगे ना कि हमारी इमेल पर जाएगा एक जो इमेल डालेंगे वहा सब्सक्राइब करेंगे अभी तो हमारा कुछ भी चला है कोई वैलिडेशन ने कोई कुछ भी निटी करेंगे लाइव नहीं हम टेस्टिंग मोड में है अगर मैंने वह सारी वैलिडेशन लगा दी वह सब्सक्राइब कर दी फिर मेरा दिक्कत आएगी ना मैं लोग इन करता अब हर चीज में टेस्टिंग करने को करा हूं तो यह है टेस्ट एक की में सब्सक्राइब कर देते हैं को सब्सक्राइब कर दिया अब यहां वे लोट रही है कि लिख लो आप एक कहीं अगर डायरी वगरा कहीं कर रहे हो नहीं सब्सक्राइब कर लिख लो कि अभी लोडर लगाना है पोस्ट पे कि हां मुझे वह लोडिंग दिखा नहीं है वह सब्सक्राइब कर रहे होंगी कोई तुमको परिशाने दिक्कत वाली बात नहीं होगी यह मैं कहा रहा हूं वाले चीज़ देखने वाले और कॉमेंट को मैं एडिट कर सकूँ को मैं इस सामने एक क्या खुले एक चीज खुलका है ठीक एक फॉप अप खुलका है या फिर एक डायलोग बोक्स खुलका है जिसके अंदर दो चीजे लिख्यों कि आप इसको डिलेट करना चाहते हो या फिर आप इसको एडिट करना चाहते हो समझ मारी दोस्तों बात क्या तो आप इसको करना चाहते हैं तो वह चीज़ implement करते हैं सभी है वह चीज है थीक है अब दिखो एक हम मस्ती पोलो करेंगे तुमको भी समझ में आएंगी साइछ चीज़ा कोई भी तुम्हें दिख्कत आली बात नहीं होगी ठीक है तो मैं पहले तुमको दिखाता हूं मैं comment वाली चीज़ मै क्वाइन फाइन फाइन थीक है तो हम इसमें ठीडार थीक है हम इस रिटन में जबंखे वह तीन डॉक का में पहला थीन डॉक्ट का हैे और यही वह तोक यही बहुत और जेखो मैं से पर ऐब कर नुकार पॉइंट वरूंगा तक नहीं था पॉइंत हो जाएगा को ठीक है यह घूर तो हम क्या करेंगे यह हम क्या करेंगे हम यहां पर पॉज़ कर रह crec तो मैं true है एक चीज की value, किसी भी चीज की value true है, और जब true होगी तो मैं कुछ div बगारा दिखाऊंगा उसको, ठीक है, और जब false होगी, तो मैं उसको यह दिखाऊंगा, ठीक है, ऐसा सा मैंने कुछ logic लगा, अपनी conditional रेंडिंग करा दी, किसी भी चीज की value true है, तो मैं उसको दिखाऊंगा, और किसी भी चीज की value false है, तो मैं उसको यह दिखाऊंगा, और अभी true है, तो सब जगा वो div दिखेगी, और div तुमको दिखनी रही होगी, यह चीज गया आप होगी, सही है, अब यह मेरा कुछ कैसा सा दिख रहा होगा, मैं बदाता हूं, कैसा सा दिख रह नहीं, delete, ठीक है, इसको थोड़ा सा अच्छा बना लेके, edit और यह ऐसा कुछ करके आगया, और इसमें थोड़ा से styling कर देते है, class, bg, थोड़ा सा gray कर देते है, तो थोड़ा सा सही दिख जाए, और विर्थ देते हैं, कुछ तो pixel, और rounded कर देते हैं, थोड़ा सा सही सा दिखाना चाण वाई, ठीक है, यह थोड़ा सा round rate कर दिया, और विर्थ जादा दे दी, तो इसको 70 कर देते हैं, तो यह 70 सा आगया, बहतरीन, बहतरीन, nice, अब यह अंदर की चीज़ें, इसको थोड़ा सा edit कर देते हैं, class, और class में देने के बाद, हम इसक पैडिंग देता हूँ, पैडिंग दो, पैडिंग दो, पैडिंग दो देती, जैसे styling करना हूँ यह तुमको पता होगा, ठीक है, और, I think तो इतनी चीज़ सही है, और जब इस पे hover हो, तो इसका color कर देते हैं, BG, blue, 500, ठीक है, और इस साजी की साए चीज़ हम नीचे copy कर द पैडिंग तो दो दूंगा, लेकिन PY में 1 दे दूंगा, so that वो जो Y की एक्से में पैडिंग 1 ले ले ले, बाई की साब डायरेक्शन से दो दो ले ले, so you can see, थोड़ा साइस से दिख रहा है, थोड़ा साइस से दिख रहा है, थो एक यह पोपप सा खुल के आगया, यह न तो यही दिखाना था मुझको एक्चुली है, यही दिखाना था, कि हाँ, edit कर लो, delete कर लो, यह साइचीज आप कर सकते हो, nice, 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 over कर ने पिसका, कम रख जाओ, shade, 200 रख जाओ, पीछे का background color नहीं दिख रहा है, background text का color नहीं दिख रहा है, थोड़ा सा, क्योंकि मैं चारा कि मैंचिक के coding का हो जाए, क्या दो white कर दो, 300 से, 300 के साथ हम चलते है, आगे, ठीक है, इस 300 हुल के आगया, nice, अब, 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 अब क्या करना है, अब तुमारे देको उपर बात है, वो, ठीक है, अब एक मुझे cross का button भी बनाना है, cross का button भी बनाना है, like, मुझे नही अब इस साद मुझे आप इस पर click नहीं करना, गलती से click हो गये, गलती से click होने का क्या मतला है, बाई, अब मेरा moon change होगा, मुझे नहीं करना है, तो मुझे pop up hide भी तो करना पड़का ना, तो pop up देखो, जब hide होगा, तो, यहाँ पर value false हो जाएगी, और false होने के बाद, च्क इंडोट चमकने लगेंगे बट्यार मुझे तो अब किलिक करना है तो मैं अब इसको टोगल कराता हूं ठीक है अब ध्यान से देखना हम इसको टोगल कराएंगे भाई इसको कैसे करा सकते हैं अब हमें क्रोस का बटन चाहिए होगा क्या तो तुम इसके नीचे लगाओ यह च कैंसेल कर दो मुझे अब इन में से कुछ नहीं करना तो यहां लाओ सकते हो या फिर कोई क्रोस का बटन लेव में पर यूज किया है थीक है हमने ने कहीं उपर देखो यूज किया हूआ है अगर आप दिख रहा है ना क्रोस इसको लिख आते हैं कहा है भाई यह था ना यही है ना यही है इसको कोपी करते है और मनीचे कहा था लगेगा इसको कमेंट कर देता है यह इसा सा दिखेगा और यह बड़ा बड़ा सा दिख रहा है इसको करते हैं स्मोल थोड़ा स्मोल हो जाओ ठीक है तो इसको मुझे गरना है इसको मुझे कोने में भेजना है मैं कोने में भेजना है तो मुझे इसको कोने में भेजना है तो मैं देता हूं राइट जीरो आइट जी तो साथ आसे लेकिस के लिए हमको absolute बगारा का उप्योग करना पड़ता है तो मस में relative देता हूँ absolute लगाँगा तो उसका parent को relative बनाना रुड़ेगा ऐसा पकेदी करने में बड़ेगा और हो जो नहीं रहा है right से कुछ value देते है 5 इधर चला गया अच्छा इसमें relative का role है कि यह भी देखते है यह रिलेटिव का दो रोल है अधर वाइस वह प्रोपेटी ही नहीं लेगी ठीक है तो राइट से तो भाई यह राइट इसको ही समझ रहे है कि लेफ्ट लाओ कि नहीं आर्ट कर दो गया है तो यह सही है और एमटी दो कर दो कि यह में क्रोस करके क्रोस करूंगा तो मेरा क्रोस हो जाएगा है और बाकी बात में वह पॉप अपा जाएगा साही है अब वह स्टेट लाते है कि जिससे की मैं इसको अब क्या करते हैं अब एक नहीं चीज बनाता है कॉंस्ट जाएगा तो यह अब करते हैं अब एक नहीं चीज बनाता है कॉंस्ट इसको बलते हैं इस क्या बोलते हैं इसको क्या बोलू इसको मैं क्या बोलू इसको क्या नाम दू हूँ इस is pop up open इस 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 को बलते हैं इस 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 pop up open इस is बहुत नाम confusing लग रहा है बड़ ठीक है इसी के साथ चलते हैं और यूज स्टेट में वैल्यू रख देते हैं और यहां पर ना यह समय तरीका है यह सिम चीज है जो हम करते हैं यह रिप्लाइ कर रहा हूं फिर रिप्लाइगा फिर उपर से हडि गया फिर रिप्लाइगा फिर यह ऐसे हो गया ठीक है तो मेरे अकोडिंग तो भाई यह सेम तरीका लग रहा है कि हाँ पर वैल्यू आईगी नल ठीक है और जैसा हमने वह चीज हैंडल करी थी हम वैस्थे ही इसको भी हैंडल करने वाले हैं और यहाँ पर पता क्या लिखेंगे यहाँ पर लिखेंगे इस नहीं लग रहा है इसमें हमारा नव आजाएगा तो अगर जो हमारा करेंट है पोप अप की वैल्यू को स्ट्री को स्ट्री को मैं इसके आईडी के तो हम इसकी यह दिखा देंगे अधर वाइस यह दिखा देंगे ठीक है और इसमें भी ओन क्लिक लगाना पड़ेगा ओन क क्लिक फंक्शन डालो और सेट करेंट पॉप अप कमेंट आईडी यह तो मैंसद तुम्हें रड़ जाना चाहिए वाई यह इतनी बार क्या है कि क्या ही बताओं और फिर इस पर करो उन क्लिक और जैसे आपने यह डिस्पैच वगरा रखा यह सब तो नहीं लेगेंगे इस क्लियर सी बात है सेट है करेंट पॉप इसमें पूरी तुम्हारा वह लोजी लेगा प्रीवियस निकालो चैक करो क्या प्रीवियस की वैल्यू ठीक है प्रीवियस अगर एक को स्टू है कमेंट डोट आईडी के तो भाई साब नल रिटन करा दो अदर्वाइस वह कमेंट व करते हैं काम कर रहें कर रहें तो अब एक दिक्कत आ चुकित अब यार यह तो सब पी आगया मतलब मुझे तो प्लेवल सा कुछ चाहिए था और किलिक करने पर भी कुछ नहीं हो रहा करन पोप ठीक है कुमेंट डोट आईडी मनब कुछ कुछ हो नहीं रहा है ना हमारे उसके वर्क करने रहा हुआ है जाह मैं चाहिए तो रही इनीशेली सब पही आगया अगर आप देखो इनीशेली तो सब पही आगया पहली दिक्कत तो यह आईडी है यह ना अरे आईडी एक गलती दो मैं नहीं निकाल ली ओके नाइड वर्की फाइन बट अभी वी दिक्कर आ सकती है लेट सी यह देखो यह काम कर रहा है बट यह डिपेंडेंट नहीं है यह इंडिपेंडेंट वाले चीज है वरना नीचे वाले देखो कहीं कितने भी खोल लो तोप लेवल वाली जगा पर है ठीक है तोप लेवल मेरी यह जगा है ठीक है और फिर मुझे इसको पास करना पड़ेगा नीचे नीचे कहां पर हां पर हो करेंट पोप अपर करेंट पोप अप एक पर फिर इसको ही मुझे कोपी करना पड़ेगा नीचे सेम चीज पास करने पड़ेगी बट पास करने से पहले यह चीज मुझे एक्सेक्ट करने पड़ेगी तो वह भी करने थे पर्फेक्ट अब चलेगा वाई ना पर्फेक्ट ठीक है क्या बात है क्या बात है लाटर अब सब्सक्राइब सब्सक्राइब यह पूरा हमने सिस्टम साइड कर दिया इसका वाई इसका पूरा सिस्टम को सैट कर दिया वाई मजस हை है ना मजह सा इन कि भाई ठीक है ओके ड़न है थीक है बहतरीं अब चलेए ऑपर हम सेखत्र बनांगर में हगे है गवारी तो सब कोमेंट है ठीक है और जो चीज मैं बोल लाँ ना एड़िट वाली वह बहुत बेसिक सी है बट तुमन सोड़ा से देखना पड़ेगा क्या देखना पड़ेगा हम लोगों कि जब मैं एड़िट पर किलिक करूंगा तो मैं एड़िट किस प्रकार से हैंडल करूंगा कि सबसे पहले तो मैं कुछ करांगा यह मेरा कुछ कराने के लिए लेकिन उसके नीचे में क्या करांगा सैट करेंट पॉपक को नल कर दो है ठीक है यह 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 और इसके बाद कुछ एक्षन परफॉर्म होने चीज और सेम पता है का सेम चीज जो आएगी वह सेम चीज को पे कर लेता है और डिलीट के साथ भी सेम चीज आ रही होगी भाई साब मैं पहले कुछ करांगा और फिर इसको क आमीशन को ही कोल करांगा लायक लिख देता हूं है अगया है कोमेंट अपडेट जैसे मैंना क्या पास कर दिया कि आई डी कर दी कोन सब्सक्राइब चुछ करोंगा और सेम चीज यहां पर होगी हैंडेल कोमेंट 지elet पूंहाँ पर क्या बास करती है इस चीज थीज है थीक है बट दोस्त मैं इसको एड़ीट कहां करांगा मैं वह एक प्लेश वीदियो दूंगा न की भाई सब यहां एड़ीट कर लो वह एड़ीट कहां करांगा यह एडिटेबल नहीं है ना इसको एडिट कहां कराएंगे तो मेरे दोस्त बास मेरा लोजिक ध्यान से सुनूं तो सब समझ में आ जाएगा ठीक है लेट्स ओपन अरे कि अगर अगर अब ध्यान से देखो दोस्ता ना मैं क्या चाहता हूं मैं यह चाहता हूं जैसी में इस पर क्लिक करूं और रैडिट पर क्लिक करूं मैं यह पूरा का पूरा चेंज कर दूंगा यह पूरा का पूरा चेंज कर दूंगा और इसकी जगए एक नया बोक्स ला दूंगा विचिज एड़ी टेबल उसके अंदर हेलो वैल्यू लगा देंगे पर हेलो वैल्यू लगाने के वाद यह जाद दो बटन दे देंगे यह तुम इसको कैंसिल कर सकते हो या फिर इसको अब्डेट कर सकते होasti है कैंसिल कर सकते हो फिर अपडेट कर सकते हो और अगर तो फिर से यह दिख चाएग कर दिया तुम्हें अबडेट वाला पार्ट лыताएग उस बटन के अंदर लगाना पड़ेगा अभी यह चीज करते हैं अगर तुमें में एक्जाम्पल दूं कोई है अगे एक जामपल देखतें एक से गया ऐुआ कि कर ने को किन लिखा में आड मैं अडिलीटे前 मैं डिलीट कर दूंगा है कि लिखा में इसको करना है एड़ीट द्रसपन Calm चे य Cleaning टोना यह तै कि कि तो अब ध्यान से देखो मैं अगर करता हूँ आइड़ दिस रेस्पॉंस भाई ये पूरा ही चेंज होगी है लाइक मेरी प्रोफाइल तो अब्विस सी बात है वो चेंज नहीं होई बढ़ हाँ अलग ये चीज भी क्रेजी है तो अब तुम पूरी प्रोफाइल गूँकि बाप्टेक टॉन ऑपडेट करने हे लुगे पोरी प्रोफाइल के वह क्रांए तुम पूरी प्रोफाइल कहा सकते हूं मुझंगी हैं पूरिये की पूरी चीज रेंडर कहाँ से हो रही है ना यह नहीं तो यह नहीं है हाला यह Dip a बार्ट यह का लिखा है कि एक्टिर रिप्लाइ की लिए हो गया यहां से लेके यह div तुमारी हो गई वाली div ठीक है यह paragraph हो गया फिर यह current pop-up comment वाला part हो गया फिर यह div हो गई I think so यह इतना part है ना इतना part है तुमारा इतना part है ठीक है इतना part है अब इतने part के अंदर ना तुम वो लगा सकते हैं अपनी conditional वाली चीज़ ठीक है करें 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 दोस्तों करते हैं तो अगीन इसको तुमें एक डब्बे में गिरना पड़ेगा ऐसे डब्बे में गिरा यहां पर I think so एक error आएगा और वो error ही आएगा क्योंकि यह ना सारी की सारी एक single child की तरह treat होंगी चीज़े तो इसको single child के लिए बनाने के लिए आपको anche और आपको ऐसे करना पड़ेगा और आपको ऐसे करना पड़ेगा और हमने कुछ वर्ला कर दीगा बाई अस्तस्की डिफ आगया है कै मैं डिफ आगया किसी कि तो इसकी ढभाई-ओव यह इसके अंदर एका nice तो पर आउना थोड़ा हाँ, इस पैसे करते हैं पैसे करा ठीक है और यहाँ पर यह एक अब एरर दे रहा है वो एरर यह है कि यह सारे के सारे ऐसे सिंगल चाइड ट्रीट होने चीए जहां तक मुझे लग रहा है इनको खरा देते सिंगल चाइड ठीक है डन है अब इसके अंदर में वह रखाऊंगा अगर सब्सक्राइब प्रॉब है तो अब यहां पपर देखो छूबे सब एध्यारय क्यों उसका रीजन में दोस्ति यह कि पहली लगा रहे हैं कि मैं थोलेशे ओर चीज करऊंगा यह टेक्स दी जागे जागे कि डिव ले लूगा कोपी कर रहा हूं तो रियूस कर रहे हैं चीज़ों अब तुम नहीं इसका एक कोंपरेंट नहीं बना सकते हो मैंने रियूस कर लिया ठीक है जिसमें कि मैं ओन चेंज को भी सैट करूँगा अब बटन तो यह आगया तुम्हारा ठीक है एक बटन और ले लेंगे इसको बोल देंगे चैंसल और इसको बोल देंगे एड़ेट या अपडेट जो बोलना चाहो और इन सब को भी कर देता हूं ठीक है अब देखो यह कुछ ऐसा साइगा ठीक है यह कुछ ऐसा साइगा ठीक है डवन है डवन है डवन है डवन है अइसको तोड़ अखाता ही कर देता है इसको भी एक दीप में ले लेता है class Flex Gap दो तीन और इसको कर देते हैं पर यह राउंडेड एक्सल ठीक है और बढ़ा देखाई तरी एक्सल कर लेते हैं इसको कर देते हैं रैड इसे एक जाब डिशाब नहीं चाहँ जाब एक चीज गड़ बढ़ा है वह चीज गड़ गड़ा है मैं वैल्यूस नहीं आरी क्या वैल्यू तो वैल्यू के लिए करने पड़ेगा थे टेक्स एरिया है टेक्स में डालो डिफोल्ट वैल्यू और इसकंद लिख दो क्मेंड डोट कोमेंड इस एडिटेवल यहां पर एक चीज है कि अगर आप इसको वैल्यू लिख दोगे वैल्यू लिख दोगे उसका रिज़न यार्ड यह है क्योंकि यह जो वैरियंबल है यह जुँआ है यह किस पर डिपांड करता है यह जस्ट एक डेटा पर आ रहा है और तुम उसको लिख रहो तो आप डिफोल्ट वैल्यू लिख रहो न्यू इसके से आ रही है कोई चीज है ना समझ रहो ना लाइक अगर मैं डिफोल्ट लिखे फिस ओन चेंज लगा रहा है वो साई चीज़े तो मैं वैल्यू लिख सकता हूँ ठीक है पूर एक्डेंपल वागर मैं से रिप्लाई सेट कर दू सबकर अगर सेम चीज़ है सी मैं एडिट कर पा रहा हूँ सी मैं एडिट कर पा रहा हूँ क्योंकि वो एक सेट की वैल्यू है सेट सेट की वैल्यू है ठीक है बट अगर मैं सेम चीज़ यहाँ पर लिखता हूँ तो मैं यह एडिट नहीं कर पाऊँगा विकोस वैल्यू में लिखता हूँ ईडिट नहीं कर पाहुँगा इसको वैल्यू देत सबने अब आप है अब है इडिट नहीं कर पा रहा हूँ ओझाए इसको रिप्लाइय देतो हुआ यहां पर जो कि एक useState का अभिएवल है जो का usedState का यहां पर कोई आज आए च digestive है डी ठीपोल्ट वैल्यो डीने का मदब है कि डीपोल्ट वैल्यू तो यह है अगे अरे आ जैना और अगे डीपोल्ट वैल्यू तो ऊइडील कर सकते हैं क्रेजी और बाइशे नहीं डिक आ ले तुमने टूप कैसे दिखा जै ले अपने गोसे ऐसे लुंधर कुछ लोजिक लगेगा नहीं लगा है गुरू, कुछ लोजिक लगा होगे ना बढ़ा कैंसिल वाला भी सेम चीज होगा कि इस पोपप को कहसा अटाओगे एडिट वाला तुम एडिट कर दोगे ठीक है तो आप करते हैं और यह भी हम टॉप पी करेंगे ना टॉप पी करेंगे क्योंकि फिर हम एक ही चाहिए वाला सब के पास आएगा तो कॉन्स्ट इसमें भी हमें सेम चीज़ करती है क्या है आई तिंक सो करन्ट एडिट कोवेंड एडिट कोवेंड एडिट करन्ट एडिट कमेंड यूज इस्टेट सब में देखो वही सेम लोजिक लग रहा है वाय ठीक है और फिर यही मैं बोल देता हूँ पास करना है कोवेंड जान गुप कनन पर अद्वाद कि यहीं कम रेंगें यहीं कोन कर और यहीं की तीन होजहिए में पर यहां पर यहां पर एक्सेंइकरें तो भी गन नहीं पड़ेंगी, कल लेते हैं वाई ठीक है करेंट एडिट कोमेंट यहाँ पर हमें डालना पड़ेगा ना इनीशली नल थी वैल्यू परू लिख रखता है आपने डालो करेंट एडिट कोमेंट अगर इतक्वस्तु इतक्वस्तु है तो आप इसको दिखा अधरवाइस चक्कर में हो ठीक है ऐसा डालते है एक्सेया दिखा दिया अधरवाइस वह दिखा दिया सही है अभी तो हट जाएगा वह अभी तो सब कोमेंट आ जाएंगे अपने कोमेंट आगिया बट जैसी मैं एडिट पर किलिक कर रहा हूँ अब कहीं और लगेंगे ना चीज़े मैं बताता हूँ कहां लगेंगी इस पूरे को को पी कर लेता हूँ एडिट वाला बटन यहां तो है पट आपक्शुली यह इस एडिट वाले बटन के लिए है अधिये ओन क्लिक वगर देखो लगा रखता है और यह कैंसल है यह तो इस एडिट वाला है एडिट कोमेंड मैं तुमें क्या डाला है कोमेंड डॉट आइड़ी ने यह चीज़ करती है तो अब देखो कि ख़ो ख़ो कि अब वही कुला अब फूरी ख़ो थुम इसको कर सकता हूं भी यह हो अगर यह तो मैंने यह वाला मोडल बता दिया लेकिन अगर आपको ऐसा चाहिए, कैसा चाहिए भाई अगर आपको ऐसा चाहिए, कि सिर्फ ये पार्ट तो मेरा सेम ही रहे, ये पार्ट मेरा चेंज हो सिर्फ, तो इतने पार्ट को रख दो भार, कहां से, इस कंडिशन से भार इस कंडिशन से भार रख दो इतने पार्ट को का है condition यह जी ठीक है और जितने पार्ट तो यह उसको अंदर रख लो simple सी चीज़ है ना bro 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 simple सी चीज़ है ठीक है तो यह सबज में आगे आगा cancel पर देखते अब cancel पर क्या होना चाहिए cancel पर भी simple है ना bro सब्सक्राइब आप अपड़ेट वाले चीज़ देखने है अपड़ेट वाले चीज में कुछ नहीं है वाई हो इसको ने बोला और id बोल लू, comment id बोल दो इड बोल देता है handle ठीक है ठीक है यहाँ पर आपने this कर रखेंड़ यह चीज आपकी नहीं होगी आपकी क्या होगी handle reply something के try and catch block लग रहा होगा हमारा तो मैं copy कर लेता हूँ बोजार एत्ती बार लिख चुके हैं तो आइसिंग को नीड नी पड़ेगी तुमको ठीक है अवेट लगा रखा है तो इसको एसिंग बना दो ठीक है पोस्ट कर रहे हैं आप ठीक है अब देख के हो कि जब तुम किसी कोमेंट को अपडेट करते हो कि क्या चीज़ा आपको चाहिए होती है और अभी ना ट्राइन केश व्लोग अठा देता हूं ठीक है एक तो कमेंट द चाहिए और 1वैकरणी यहओं देख करके द कहिे एपडेट के बाद हम देखते हूं कहीं चाहिए एक9 अपडेटHHH और अपडेट कोमेंट जा टकेट अपडेटिडख कोमेंट तुब कर эту अब देद्ट कोमेंट अप्डेटिटेड कोमेंट कर दो, क्या गस्फ ना है組क्रे ना कल आना शर्णा से अनल इसा कुछ करसकती हो एक एंचटाइब और ब्राटिड कान्स की आना से निकालना और आइड हमारी पैराम से निकली जाएगी सही है राउट का धियान दे रहा है थोड़ा था राउट हमारा कुछ एडिट कोमेंट करके है तो कल देते हैं वाई सही और उससे पहले लाइक मैं हापे चेंज कर देता हूँ बटी अप्डेडेड कोमेंट कॉंटेंट की वाल्यू कहा से आएगी यही बनाना पड़ेगा न तुमको तो यही बनाते हैं वाई और इसको मैं हावी बना सकता हूँ योगे तो वालो डिपेंड कर रहे है ना इसको हावी बना सकते है ना ठीक है जोजिस्टेट का खाली और अभी मैं इसके आपको प्रिंट कर गया था हूँ आईड़ी के आ रहिए और अपडेटेड कोमेंट के आया है बट यह कभ आएगा बट यहां तो ओन्टेंज्ट में आपको यह करना पड़ेगा जाब अपडेटेटेट कोमेंट लगाना है and there we go scene set सारे scene set है वाई आप चलते हैं किसा ही चल ला है यह नहीं चल ला है सारी basic से चीज़े हैं कोई ऐसी चीज नहीं कि मैंने तुमको क्या ही बता जाए वाई यह जान में क्या ही बता जाए तुमने वोट इस दिस वाई cancel तो cancel होगे ना वाई edit आया hello yeah something ठीक है आ रहा है edit पर काम कर रहा है cancel कर देता हूं मन नहीं कर रहा है edit करने का यह ही नहीं आ रहा है बड़ी हम मस्त है भाई मस्त निशान भाई मस्त है साही चीज़े सही चल लही है updated हो रहा है updated content मिल ला है अब इसको करते हैं uncomment यह मुझे मिल गया ठीक है response आएगा यह comment यहा पाएगा edit comment यह ना देख लो check कर लो ना वाई blogs edit comment id blogs नहीं है देख इसमें blogs edit comment और यह parent comment नहीं आएगा और यहां पाएगे हमारी id तो मने modify कर लिए इसको updated comment content डाल दिया यह डाल दिया, bearer token डाल दिया, catch और इसको try नहीं को भी यहादा गया हम नहीं oh it is working fine, nice set reply को खाली कर देंगे set खाली कर देंगे और set current edit comment को खाली कर देंगे dispatch वाली यह चीज़ बाद में करनी है done, I think so scene set है, scene set है 2 एक लगा रहे थे इतना ही तो चाहिए let's try, let's try, let's try, let's try backend का सारा चीज set up है का पर गली है hello updated edit किया edit करने के बाद आया एक्स योज पोस्ट पोस्ट नहीं actually patch आयेगा, error आगया होगा हम आपे बट मैंने कर लिया, यहाँ वाई error आगया होगा यहाँ पैच है ना hello updated update हो चुका है pop-up भी शोट नहीं होगा toast मैंने लगाने रखेंगे toast toast लगाँ ना वाई toast लगाँ toast success road message यहाँ रहर रहर नहीं हाँ toast लगाँ थोड़ा ठीक है बैसको refresh करते है updated nice comment updated successfully अब यहाँ पर यहुआ हो नहीं हो रहा है manage करने बढ़ेगी state comment update हो रहा है वाई comment अब अब देट है हम यह आते की आलचाल है हो रहा है साही चीज़ा चाहिए अब एक चीज है मेरे आप से blushjin यह यह चीज सबको धिख जाएंगे क्या यह यह पूरे बटन सब को धिल्चार गर मे एकषचेंग तो नहीं दिखने चाहिए माइ सब पूरे इसको डीखने के नहीं दीखने एक और अकाउंट के रेट करने वाले हैं इसका नाम रखते हैं पॉपू पॉपू होगे तो भाई इसका नाम रखते हैं पॉपू अब इसका नाम रखते हैं माई नेम इस पॉपू एड कोमेंट आ चुका है ठीक है यहां के शो हो रहा है अब सोचो मैं यह कर एडिट करना चाहूं यह यहां शो क्यों हो रहा है एडिट हो जाएगा सब चीद हो जाएगा ठीक है लेगन सोचो मैं इस पर एडिट करना चाहूं इस पर एडिट करना चाहूं एडिट पॉड़ॉडॉण क्यों कि यह मेरा कोमेंट ही नहीं न स्अधिन कैसे कर पारहूं कुस्तु अर्र राया कुस्तु अरर यह कुस्तु अर्र आया यह कुस्तु अर्र राया कुमेंट अडिट ही यह नही थह you are not valid user to edit this comment मैंने इस कहा है देखो यह देखोला एरर कहां पर यह ऐसे आके फिर रेस्पॉंस रेस्पॉंस के नदर डेटा मैसेज ठीक है करते हैं भी एड रेस्पॉंस डेटा मैसेज सही है यह मेरा कमेंट तो हाही नहीं और मैं अजब पकु आ रहा हूं और मुझे सारे उप्शुंस भूर रहे है और इस अधर डेस्ट इस्ट नुट दिवाइन अर्र अर्र अभ निया अगा अर्र यह रोड बार्ड उसर यह लाइन ऐख को मेंट से हिरए आप इसको शो कर रहा है ब्रो वायर इस शोइंग दिस ठीक है यह क्यों कर रहे है उसको पपो जी को यह शो मत करो ना गलती तो तुमारी है मैंने तो कुछ नहीं कहा वाई गलती तुम अपने देखो तो हम क्या गरेंगे जो पूरा बटन वाली भसर्ड थी कहा से कहा तक थी बटन वाली भसर्ड मेरे भाई यो जरह हमको बताएं यह बटन वाली भसर्ड यहां से लेके और यहां तक थी ना थी की नहीं थी यहां से लेके यहां तक थी तो हम क्या गरेंगे भसर्ड को खतम करें कि इतना पार्ट है जो इतना पार्ट है कि इतना पार्ट है यह एक पार्ट और इसके वह लगा रहा है कि लेकिन इतनर रूम तो बात पहले में कुछ चैक करूंगा यह बताऊ पहले मैं यह चैक करूगा की जो इस्साब यह कमेंट है तक शॉर हमारे थे इन उसर हम या फिर कैसे चैक करेंगे और मैंने उस करके भी कर रखते हैं न को चुपर काहएं काहए वह वह यह यह youजराइडि यह योजराइडि स्लेट कर रखते हैं पिदेग यूजर लख यूसर इणिक imagery गें यहां पिडली अन। सेलेक्टेट व्लोग और यहां पर क्या किरेल चैनका क्रिंटर क्रिड उर आएडी .creator.id user id यह हो गया और और एक चीज़ लगाएंगे क्या जो comment के author है comment.creator यह तो लगाएंगे है .id जानी पहचानी है किस से जानी पहचानी है इस vlog से अगर आप व्लोग में आओगे सेलेक्टेड व्लोग में आओगे तो आपको इस व्लोग का creator अब मैंने गलती करती सायद से नहीं करी हाँ थोड़ी सी गलती लग रही है मुझे को मैं क्या कर रहो comment को check कर रहो comment.creator comment में जाता है comment में चेक करते है comment में क्या structure है comment में user करके comment.userid तो comment.user आई यहाँ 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 पर कैसे है यह selected blog के अंदर creator creator के अंदर यह id है हम इसको extract करेंगे भाई साब यहाँ से selected blog को हमारा यह है selected blog ठीक है कैसे करेंगे creator creator के अंदर से मुझे क्या चाहिए मुझे सिर्फ और सिर्फ उसकी id चाहिए so id id को मैं यहाँ पर बोल दूँगा creator id इसका नाम मैंने चेंज कर लिया ना जैसे अपने तको व्लोग का व्लोग आइड निकाला creator id अब आपको गुरु यह पास भी करनी पड़ेगी ना नीचे कि अपना अप तुनी आजेगी तो एक वैरिये वलोर बनाओ बनाना पड़ेगा वाई इसको तुम ना मैं बताता हूँ तुम ऐथा भारी से दिख रहा है ना दूम इसको फट्टो तुक्लों port2 पे तुम लें तोर सक्ते हो creator nd और यह अगर है तो आप यह चीज दीखाऊ ठीक अगर है तो आप यह चीज दिखाऊ आगर है तो इतने पार और में अधर्वाइस, इसको और कुछ वेडिया घर, जाओ, आप देखते हैं क्या था नहीं काम नी करे ती लिह तो यह दिखार है चीज़े jest कमेंट डोट यूजर डोट आइडी फीक है यह अध्य काम पुने होता है ठीक है यूजर आइड या फिर ऑमेंट डोट यूजर अगर एकपॉस्पॉए देस इसी दो बड़ता है वहाई एको डीबकल लेता है वहाई selected vlog मुझे ओथर की ID चाहिए तो ओथर के ID कहां से मिलेगी रखाइटर और इसकी ID हुआ ठीक है डन है ऑक्टेशन अच्छा मैं समझ गया यह तो भाई वह ना यह तो creator भी है ना तो that's why यह show कर रहा होगा है ना में भी में जो मैं सही बोल रहा हूं I think so अब मैं करता हूं निशान भाई का अकाउंट से login ठीक है अब मैं करते हैं अपने भाई से तो मुझे पपू आई पर नहीं दिखाना चाहिए है ना करते है अब मुझे पप्व है पर नहीं शो गारता है अएस जग्सक्तली एक्जजग्ग्ली 611 है अब मुझे पपपआय नहीं शो काणना है यज ganz bad इस है लोजिक तो सही लगए अपना अजि़ में गलवर लग रही है गलवर क्यों लगरिया मैं बतातु मैं हम घर ये लग रिए कि कुमेंट कभ शू करना चीछ क्या तो वह इस व्लो का ओथार हो या पने उसका ओ ठीक है अब command.user.id equals to this क्या हो सकता है क्या है क्या है क्या है क्या है वाय भाय है वाई सही है नहीं भी लग रहा है वाई सही है creator id command.user id ठीक है user id और command.user मैं निशान के नम से कर रहा है न so मेरा user वो है ठीक है अब चेकल देता है वाई क्योंकि पता इसमें दिक्कत यह है कि create किया है निशान वाई ने ठीक है निशान वाई ने create गया है but comment id निशानवाई की नहीं है comment निशानवाई कर नहीं है but still बचातों यहां पर show हो क्योंकि मैं इस comment को delete कर नगाना चाहूंगा ना बचातो हूँ यह शो हो अपडेट ना गरा हूँ डिलीट तो करवाई सकता हूँ न वही 4 6 7 4 इस अपके होता है 0 6 7 9 0 6 7 9 सही है 5 5 5 5 5 6 5 7 7 8 9 10 11 12 12 12 13 14 11 10 16 11 12 15 15 15 16 17 कि इसको तीन वार उप्ष्ट्व बोल दूगा यहां पे दिखे हैं लेकिन वाई युजर कर सकते हैं अपने आधिज रहा है पर एक्जांपल ये मेरे उस पर है ये ये जो मेरा व्लोग है मेरे व्लोग पर तुम कर तो में ये वो अथुरिटी होने चाहिए कि मैं डिलीट कर सोगो तुमारा कॉमेंट अगर मुझे पसंद नहीं आया तो ठीक है तो ऐसा आला सीन ये आ ये ये सीन सेट ये और है अपने कहले कुछ करते आए ये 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 डिक्कत रहेंगे न अगा दूंगा दूंगा दिक्कत रहेंगे ये लोगिन था अपके तो वही पे दिखाना चीए ने फिटा क्यों सब कुछ दिखा रहा था था सबूंगा था ना पड़ा सदा करता है ना जीक्स चैक करते हैं आए एपपट्रट्रीषए मैंद डट गोम सुर्ण दो कीयों यह यह.. बरिफ डिय्दे रार किसी बेन समर् वहाँ क्यों बेंको बॉटी के लुटा ह। लोगो है गृम है अहですね जो से अफ़ एग है कि यह यहां पी तुस्तों मैं डॉलबड़ कर रहा हूँ वो स्लाइट से मिस्टेक है भाई बट समझ नहीं आ रही है क्या है बहुत हल्की हल्की सी मिस्टेक है क्या है कि देखो कोमेंट डोट यूजर आईडी सही है एक की कुस्ती यूजर आईडी ठीक है नहीं हुवाई सही है अगर यह वादी चीज होई पहले पहले यही करते हैं गंडिशन लागाता ही हटो अधिक है मुझे चाहिए कि मैं सबको दिखा हूँ मैं सरी से कमेंट करेंग। ठीक है इसको दिख गई सही है ठीक है तो बाकियों को उन्हों दिखी और इस case में क्या था इस case में ये था कि अगर ये चीज ये हर comment के लिए check करा रहा हूँ नहीं ये तो हर comment पर check हो रही है तो comment पर आये भाई ठीक है ठीक है तो वो आनी दिखेगी सही है है ये मुझे ही दिख रही है अब आता हूँ मैं आपर sign in कराते है भाही के नाम से अब डिलेट भी कराना है भी comment को इसको लिखा ये नीचे वाले है ठीक है बट मुझे चाहिए हैं पर कि मैं नीचे वाले को भी दिखा सकूं भाही हो ठीक है विदे फर्क नीचे मेरा comment है नीचे बट मैं इसका owner हूँ ना so blog comment.userid ठीक है समझ रहुआ जोड़ा सा और मेरा blog है उसकी user की ID जो जाए कि जो लोगिन यूजर है और जो current vlog है उस केस में दिखाना है और user id इपसु इपसु हो जाए वहारे यह करना है यह करना है यह करना है Creator ID, Creator ID इस ही ना क्या था यह था ना Now I think so, काम बन गया यह अपना YES ठीक है, अब इसको गड़ते है क्या से पट अब पपवई से रहते हैं, पपवई पपवई सुनो ठीक है अब यह शरीफ ऊपर नहीं दिखाना चाहिए क्योंकि यह तो भाई यूजर की कुछ निए यह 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 चाहिए था बट यहां पर यह एक ट्विस्ट है यह तो ट्विस्ट है तो आरा करते है लोग इन इस तर तो समझ में आगे ना सोट विस्ट देख लेता है अपना सी में सोचो करें सो वह वह वैरिफिकेशन लगा जाए जाए अभी मेरी ऐसी कित ऐसी जाए ठीक है वाई सही है डन है मुझा लोग है नाइस यहां पर मुझे एक ट्विस्ट करने लाइक यह चीज है सवगा इसे मैं इसको सिर्फ डिलीट ही कर सकता है यह एड़िट नओ खरे दिलीट ही कर सकतोँ एड़िट नओओ करे तो वह मुझे कहा करना पड़ेगा इस काल लिख्ता ई उसब कंडिशनर्णग लगाने पड़ शिम्पा इनई सिरिफ ओर सिरिफ इफ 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 क्यों लगा रहा हूं मैं इडिट अगर तुम्हारा यह वाली चीज़ है यह सब मेरे कमेंट है तो मुझे दिखाएगा इडिट भी कर सकता हूं मैं इडिट अपडेट भी हो चुका है इसको मैं डिलीट नहीं कर सकता है इसको डिट नहीं कर सकता हूं मैंक डइडिट कर सकते हैं मेंडे अधिका है धान इसको सारी चीज़े करें इसको üldig जो कुछ नहीं है कर दो कमेंट वाले में कुछ नहीं है है हैंडल कमेंट ठीक है कमेंट वाले फंक्षिन को बन किया जाए क्रिपय करके तुम भी बन जाओ इसको कर देते हैं रैसा है सबसे पाई और इसको कर देते हैं है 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 कि यहां आते हैं क्राइब करा कैच करा है बेसिक सबसे पहले दिए डिलेट डिलेट कर दो ओर डिलेट करने के बाद भाई क्या चाहिक है आपको इसका साइज से डिलेट होगा है लेकले देना आप लॉग रॉट डिलेट कोमेंट देना और आईडी देनी है कुछ नहीं करना कोमेंट देना और डेनी है अग्या जिए धिक है यह वाला पार्ड हटाएंगे यहासे दन है और पता है कि फरक होता है लाइक आप कहीं जैसे की पोस्ट अगरा कुछ अपडेट करो लाइक डिसलाइक में देखा था क्या वाहां पे हमें हमारा हमारा पैश प्रता था तो हमें ये खाली चीज ना देनी पड़ रही है क्योंकि तुम्हारा ढूंघ प्रश्र, हेडर ला फार्ड जो प्लेस होता है लिकिन डिलीट में तुम इसको हटा नहीं पड़ेगा यहां पर यहां पर यहां तो हमेशा आलर आजाएगा तुम्हारा की टोकन नहीं भीज़गा तो इसमें मैसिज देंगे डिट सक्सेस्फुली का और ब्लॉग्स यह सब कुस्साहिए अपना कमेंट कंट्रोल में देखते हैं डिलीट का करना है डिलीट वाला यार हमने लोजिक लगा यह था शुरू में ठीक है यह है यह है अगर इसके लावर कोई भी है तो कर दो भाई उसको स्विंग जाट ठीक है देख दो यह है अब देखे हैं देख सिंगा लेट करना हाँ तो सब्सक्राइब है ने तो सक्सस्विय नियुक्त कर पाया अच्छे क्या पपू अब देखं़ यहां फेड़िए अट इन एक तीज है ठीक है बिंगया कि अन्स इडिप्रू सब्सक्राइद में लगाता हूINA ने ल café को इन व्री ऑपाइज को अल्फ दो डरीन सह fun इसको डिलीट करता है इसका परिश्य होने वाली है कि अगर मैं तोप लेवल वाली चीज़ डिलीट कर दू तो सारे कमेंट डिलीट करने चाहिए ना मैं तोप लेवल वाली डिलीट कर दी चीज़ डिलीट करने वाल इसको रिफ्रेश्च किया तो बैश जीरो आ गया सगय कुई कोमेंट नहीं ठीक है और इसको यहां पर आते हैं वैसको रिफ्रेश्च करते हैं यही रहता है यूजर का मामला व्लॉब कहां रहता है ठीक है लेकिन 2 comment कैसे बजगे दू comment कैसे बजगे अब इसका reason देता हूं तुमको इसका मैं reason देता हूं आपको इसका reason भाई ये है कि मेरा जो top level vlog है उसके अंदर comment है ठीक है और उसके अंदर replies है top level की बात पर रहा हूँ, तो comment के अंदर multiple replies है, multiple replies है मेरे तो यह जो delete मैंनी है वो इन सब replies को दो delete कर देगा बट इसके भी further replies होंगे ना इसके भी further replies हो सकते हैं तो वो इनको delete नहीं करेगा तो वो हमारे नीचे के दो delete बज़के बस यह उपर उपर के reply हट गए और यह तुम्हारा क्या होगा यह तुम्हारे database में कभी जाएंगी ही नहीं यह तुम्हारे database से कभी जाएंगी ही नहीं ठीक है यह ऐसी वाली चीज़ होगी इनका काम भी कुछ नहीं है बट यह तुम्हारा space लेंगे which is गलत है इसको फिर कैसे हल किया जाए इसको हल करने के लिए तुमको यह वाली query नहीं लिखनी है और इसको भी देखते हैं उसके लिए हम यहां पर एक method लगाते हैं एक function बनाते है recursive कई async function delete comment and replies इस function के अंदर ना यह जो line है इसको मैं cut कर लेता हूं इस function के अंदर ही आ जाएगी और इसका भी काम नहीं इसको copy कर लेता है इसके अंदर तुम्हारा सारा काम हो जाए कैसे तुम यह आया पहले बाहर इस function को लगाते है अवेट delete comment and replies इसको भेज़ दो id कि जो तुम्हारा comment है जो एक top level comment है ना तो तुमने भेज़ी id यह क्या गरेगा यह खुद से find करेगा ना let comment इक पसको अवेट comment find by id और यह id बिल इसको ठीक है यह मैंने comment id दे जाते हैं आपर find by id कर रहा इसने comment को ठीक है find by id कर लिया अब यहाँ पे तुम वही लगा लो और इस पर validationsizing लगाने के need नहीं है क्योंकि आपने उपर ही validations लगा ली है ठीक है तो मतलब नीचे validize जाओगा data और off loop लगा लो again so let हना let और फिर यहाँ पालो reply id off comment.replys ठीक है ठीक है और फिर इसके अंदर तुम्हें करना है इसके अंदर आपको अगेन अवेट delete comment replies और reply id यह आपको यह वाला logic लगाना है और तुम्हारा काम सेट है यह वाला logic लगाती नहीं तुम्हारा काम सेट है इससे जादा और कुछ भी नहीं है वाई सच्छी में बता रहा हूं इससे जादा कुछ नहीं है यह logic लगा दिया काम सेट है तुम्हारा इससने यहां पर करा उसने हापर सीन करे उसने हापर क्या सीन करे यहां पर आया अब उसने उस प्रीपलाई को पास कर दे हैं हापर Nah यहां पर आपर उसकी Dokt Pinterest चल ते गया फिर वह एक ही का दूसरे का नैसटेट थीसरे का का नैसटेट पिर उसके भाहर चला गया ऐसे-ईसे करके यहां नैसटेट खतम होगा तो यहां वो आज देट दूसरे अब चलते हैं कि verify करते हैं काम कर रहा है नहीं करता है तो पहले उसके लिए मैं डेटा को drop करता हूं को मेंट्स ठीक है डेटा को drop कर दिया यहां पर test करते हैं हलो एड हो जाएगा कोई दिक्कत वाली बाद नहीं है इसको refresh करते हैं क्या आया एक comment आगा ठीक है हमारे पहले डिलीट हो रहते हैं ठीक है यहां पर refresh करते हैं दू आ गया अम इस टोप लेबल वाले को डिलीट करते हूं को मेंट्रेट सक्सेसफुली जीरो आ गया सगी है वैरी वैल यहां भी जीरो हो गया अब थोड़ा nest it लगाते है ठीक है अब थोड़ा nest it जाते है वैं थोड़ा nest it चलते है यह 3 लेवल पाया nest it ठीक है कि एक comment उसका reply है और उसका reply है उसका भी एक नए एक reply है अब इसको delete करते हैं डेत सक्सस्थूली आप याज डेलीट क्यों करते हैं मुझे महाँ पर रिफ्रेश करना था पर कोई बाद भी आप थोड़ा गहरा नेस्टेट करते हैं तो जादा हम नेस्टेट कर लिंगे इसको कि वही ठीक है कैसे कर डिलेट कर इसको वही तुम देख लो किसा नेस्टेट कर लिया मैंने उसको डिट आग हो कि कॉंप्लेक्सिटी बढ़ गी आवाई ठीक है और पहले इसको डिलेट कर देते हैं अब देखते हैं आप एक कोमेंट आ रहा है सही है अब रिफ्रेश करते हैं पर कितने कोमेंट तो बारा कोमेंट है अब चेक कर लो एक दो तीन चार पांच शे साथ आट नो दर ग्यारा बारा कोमेंट है है इस सब्सक्राइब लगारा को डिलीट करता हूं इसको बोलते हैं यहां से यहां से तुमने यह सी का कि भाई यह इसको अड़ा रिप्लाई में डिलीट मैंने को यह तो अंदर करेगा डिलीट की ठीक है पोथ में और il डिल और यहां पर हमना तुम यह मत बहलुत बोल्ल रिप्लाई डि को लिक विस्वी सारा खिल आइडी का ओर रहा है ना वा पर तुम एसा पोपीजे डिन halves को डालौ, हाईटी से कर लो, सही है चला सही है, सही सही कर. मस चला कोई प्रोब्लम कोई भी दिक्कत नहीं मेरे अकोडिंग तो भाई सब कुछ चीज़े सेट हैं सही है और होपस आपको चीज़े समझ में आई हूंगी कि हां कैसे काम हो रही है कैसे चीज़े चल लेंगे सारी चीज़े और नेक्स लेक्टर में इसका थोड़ा सा रहे गया वह आए और बाकी तो इसमें आए जैसे व्लॉग डिलेट का यह तो इसका व्लॉग डिलेट का भी देखना है ठीक है वह भी सब देखेंगे ठीक तो इस लेक्टर में इतने ही है बायो और मैं दों तुमसा नेक्स लेक्टर में तब तक के लिए बाई